नमस्कार, यदि आपका फैमिली मेम्बर में किसी को पेंशन का लाभ मिल रहा है, चाहे वो कोई भी पेंशन हो, और सरकार के तरफ से जो रुपया भेजा जा रहा था उसमें कुछ बदलाव किया गया है 2024 में, और यहाँ पे लाखों पेंशनधारी को समस्या का सामना करना पड़ रहा है। पहले जो रुपया भेजा जा रहा था वो अकाउंट नंबर के ज़रिए भेजा जा रहा था, अब जो रुपया भेजा जा रहा है वो आधार नंबर के ज़रिए भेजा जा रहा है। तो आपको कैसे चेक करना है कि आपका अकाउंट में आधार लिंक है या फिर नहीं है, अगर नहीं है तो आपको कैसे करवाना होगा, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, हम आपको स्टेप बाय स्टेप जानकारी देने वाले हैं। अपना मोबाइल का क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लीजिए और सर्च बार पे आपको ई लाभार्थी टाइप करना है ये। उसके बाद सबसे ऊपर में जो लिंक है ये वाला, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे एक नंबर जो लिंक है इस पे आ जाना है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं पेमेंट स्टेटस और सबसे ऊपर में जो लिंक है इस पे आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको अपना एयर सेलेक्ट कर लेना है 2023-24। उसके बाद बेनिफिशरी आईडी में आपके पास अकाउंट नंबर, आधार नंबर या फिर बेनिफिशरी आईडी जो भी है वो सेलेक्ट कर लेंगे। हम आधार सेलेक्ट किए हैं और यहाँ पे हम आधार नंबर को डाल देते हैं। उसके बाद सर्च वाले बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। इसमें पूरा स्टेटर जो है वो खिल खुलकर आ चुका है और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो भुगतान का प्रकार है, इसमें यहाँ पे अगर आपका आधार दिखा रहा है तो आपको टेंशन नहीं लेना है, आपका अकाउंट में आधार लिंक है और आपका जो पेंशन है वो चालू रहेगा। और यहाँ पे अगर आपका अकाउंट शो कर रहा है तो आपको अपना अकाउंट में आधार को लिंक करवाना होगा। आपका अकाउंट जहाँ पे भी है, जिस भी बैंक में, वहाँ पे जाना होगा और उनसे कहना होगा कि मेरा अकाउंट में आधार को लिंक करवा दीजिए, तो वो आपसे आधार नंबर वगैरह डॉक्यूमेंट जो भी है वो ले लेंगे और आपका अकाउंट में आधार को लिंक करवा देंगे। अगर आधार लिंक करवाने में कोई समस्या आ रहा है तो आप इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में जा कर के एक नया अकाउंट खुलवा सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप समझ गए होंगे कि किस तरह से आपको अपना स्टेटस चेक करना है। और वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिएगा। अगर आप नए हैं मेरे इस चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन है उसको दबाना ना भूलिएगा।